एक समय की बात है जंगल के पास एक लकड़ारा रहता था, वो जंगल में लकड़ी इकठा करता था और उन्हें पास के बाजार में बेचता था कुछ पैसों के लिए, एक दिन की बात है वो एक पेड़ काट रहा था, तभी हुआ ये कि गलती से उसकी कुलहाडी पास की एक न लगा, उसके रोने की आवाज सुनकर नदी के भगवान उठे और उस लकड़ारे से पूछा कि क्या हुआ, लकड़ारा ने उन्हें अपनी दुखत कहानी बताई, नदी के भगवान को उस लकड़ारे के उपर दया आई, और वो उसकी मेहनत और सच्चाई देखकर उसकी लेकिन इस बार भी लकड़ारे ने कहा कि यह कुलहारी उसका भी नहीं है, अब नदी के भगवान पानी में फिर से गायब हो गए, और अब की बार वो एक लोहे की कुलहारी के साथ वापस आ गए, लकड़ी का कुलहारी دेखकर लकड़ारा मुस्कुराया और कहा कि यह उसक की कुलहाडी है नदी के भगवान ने लकड़ारे की इमानदारी से प्रभावित होकर उसे सोने और चांदी की दोनों कुलहाडियों से